अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है नई और एक पोल्ट्री फार्मिंग का वीडियो में। तो आज मेरे फार्म में जो वीडियो मैं बनाऊंगा वो है जो Bording Ki Preparation poultryfarming में कैसे किया जाता है। हर एक चीज़ के ऊपर हम बातचीत करेंगे दोस्तों, क्योंकि कौन सी चीज़ करना है और कौन सी चीज़ क्यों करना है इस बारे में दोस्तों हम डिस्कशंस करेंगे। क्योंकि जब तक आप हर एक चीज़ के ऊपर सवाल नहीं करेंगे, जानेंगे नहीं कि इस चीज़ को ऐसे क्यों किया जाता है, इसका प्रोसेस ऐसा क्यों है, हर एक डिटेल्स के ऊपर हम ध्यान देंगे। ऐसे कि आने वाले टाइम में अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग में इस काम को करते हैं तो अपने सिचुएशन के हिसाब से उसको फिट कर सकते हो। दोस्तों अभी आप देख सकते हो मेरा Bording मैं लगभग 75% कंप्लीट कर चुका हूँ। और Bording दोस्तों करने से पहले आ, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि Bording आप जब करेंगे दोस्तों उसके पहले आप हो सके तो एक बार पूरे फार्म के अंदर फॉर्मालिन से स्प्रे कर सकते हो दोस्तों। फॉर्मालिन से स्प्रे करने से क्या होगा कि एक एडवांसली पॉइजन्स, तो आप पॉइजन्स के लिए बहुत सारे कीटनाशक, चून या फिर जो ब्लीचिंग पाउडर तो देते ही हो, उसके ऊपर ये कि एडवांस और एक लेयर आ जाएगी, जैसे आपका फार्मिंग आने वाले जो बर्ड्स है उसके लिए एक एडवांसली जो सेफ्टी के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। तो फॉर्मालिन जब स्प्रे करेंगे दोस्तों फार्म के अंदर की तरफ और बाहर की तरफ एक लीटर पानी में 20 एम एल के हिसाब से फॉर्मालिन डालिए, उसके बाद स्प्रे कीजिए और उसके बाद Bording कीजिए। और Bording के ऊपर भी कभी-कभी स्प्रे किया जाता है। अगर आप Bording के अंदर लीटर बिछा के स्प्रे करना चाहते हो तो उसके लिए एक तूते जो नील कलर के बाज़ार में मिलते हैं उसका जो एक पानी होता है उसके आप स्प्रे कर सकते हो। मैंने अभी नहीं किया क्योंकि मेरे पास अभी नहीं है, तो आप कर सकते हो दोस्तों। तो Bording जब आप दोस्तों करेंगे तो हमेशा एक बात हमेशा नोटिस करिए कि Bording का जो शेप होता है इसी तरह सा शेप होना चाहिए। आप देख सकते हो मेरे फार्म के अंदर पाँच मैंने Bording किया है, लगभग ढाई हज़ार के आसपास बर्ड आएंगे तो पाँच Bording मैंने अभी किया है। तो Bording का जो शेप हो वो राउंड शेप होना ज़रूरी है। उसका एक साइंटिफिक सिस्टम है, क्योंकि Bording जब आप करेंगे, अगर राउंड करेंगे तो उसका एडवांटेज क्या होगा, जब बर्ड को आप इसके ऊपर छाड़ेंगे तो छोटे बर्ड क्या करते हैं, एक जगह इकट्ठा होने शुरू कर देते हैं, क्योंकि जहाँ पर पर भी आपको उस बर्ड को गर्मी मिलेगी वहाँ पर भी बर्ड इकट्ठा होने लगेगा। तो इसके लिए जब राउंड Bording आप करेंगे तो राउंड Bording ये क्या होता है कि इसमें आप देख सकते हो एग्जैक्टली कोना कुछ भी जगह पर नहीं है, तो बर्ड इकट्ठा नहीं होता, बर्ड थकता नहीं, बर्ड का जो हेल्थ है वो दोस्तों अच्छा होता है।
दूसरी बात, बोर्डिंग जब दोस्तों करेंगे, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर टायर बूडर का इस्तेमाल किया है। फीडर का, ड्रिंकर का सब तो देंगे, उसके साथ साथ एक एक्स्ट्रा चीज़ मैंने ऐड किया है, टायर फीडर। इसके अंदर एक टायर है जो पोल्ट्री फार्मिंग में जो बस्ता आते हैं जिसमें फीड आते हैं, तो उस बस्ते के अंदर एक टायर को मैंने फीड कर दिया है। उसको मैं जो लीटर है, जो भूसा है, उस भूसे के ऊपर बिछाऊंगा, भूसे भूसे के ऊपर दिया है दोस्तों। और भूसा भी बहुत तरह की होती है, आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने जो लीटर इस्तेमाल किया है इसको बोला जाता है भूसा। ये जो लो क्वालिटी का जो भूसा आता है, लो क्वालिटी का जो लीटर आता है, उससे अलग है। लो क्वालिटी का जो लीटर आता है वो पाँच रुपये चार रुपये कम आते हैं, और इसका जो प्राइस है ये थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि इसमें प्योरिटी रहता है, इसमें डस्ट कम रहता है। इसका केजी में मेरा यहाँ ग्यारह रुपये बारह रुपये केजी के हिसाब से पड़ता है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म है। इसको देने से बाद का जो लीटर का कंडीशन है वो अच्छा रहता है लॉन्ग टर्म पर। तो टायर फीडर इस्तेमाल कीजिए, लीटर अच्छा इस्तेमाल कीजिए। तीसरी बात दोस्तों, जब आप बोर्डिंग करेंगे तो बाहर की तरफ भी लीटर इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हो बोर्डिंग के मैंने बाहर की तरफ भी मैंने लीटर दे दिया है। तो बाढ़ क्या करते हैं, जब बाढ़ को आप अंदर की तरफ छाड़ेंगे तो बाहर की तरफ निकलने के लिए जहाँ पर अभी छोड़े थोड़े बहुत लाइट मिलेंगे कोने पर, वो बाहर निकलने के लिए जगह बनाएंगे। तो बाहर की तरफ आप जब भी आप देख सकते हो बोर्डिंग के बाहर की तरफ भी आप जब लीटर देंगे तो बाढ़ थकेंगे नहीं, उसको जगह नहीं मिलेगा और बाहर की तरफ वो नहीं निकलने की कोशिश करेगा। तो तीसरी बात दोस्तों, इस पर ध्यान दीजिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जब आप बोर्डिंग करेंगे तो इसके ऊपर पेपर का एक लेयर बिछाएंगे। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर पेपर ले आया है, अभी तक मैंने इसको बिछाऊंगा। तो इसके ऊपर एक पेपर का लेयर दोस्तों ज़रूर बिछाइए। पेपर का इस्तेमाल करने के कारण क्या है कि छोटे बार्ड में जब एक दिन का बार्ड हो तो वो क्या करेगा, वो आते ही लीटर को खा लेगा। और लीटर को खाने से क्या होगा कि उसके गले में उसका जो लांस है उस पर इफेक्ट कर सकते हैं, या फिर लीटर में बहुत सारे जो डस्ट होते हैं उसमें उसका लांस में प्रॉब्लम आ सकती है, या फिर लीटर खाने से बार्ड का मोर्टेलिटी भी आ सकती है, क्योंकि उसको डाइजेस्ट करने की जो क्षमता है वो लीटर में नहीं होता दोस्तों। तो इसके लिए जो पेपर का इस्तेमाल करेंगे उसके ऊपर न्यूज़पेपर का इस्तेमाल करेंगे तो एक, एक लेयर, तो वो अच्छा माना जाता है पोल्ट्री फार्मिंग में। तो एडवांस दोस्तों प्रिपरेशन यही है, उसके अलावा एक्स्ट्रा कुछ भी काम नहीं है। और बाहर की तरफ अभी मैंने पेपर इस्तेमाल करूँगा जो बाहर की तरफ एकदम जो आउटलाइन है, जैसे कि बाहर की तरफ हवा ना आए और बाहर की तरफ हवा अंदर से बाहर ना जाए, इसके लिए जो टेम्परेचर मैनेजमेंट है उसके लिए मैं बाहर की तरफ पेपर का भी दोस्तों इस्तेमाल करूँगा।
और जो लाइट है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पर जो लाइट का इस्तेमाल दोनों मैंने किया है, तो Bording के लगभग बहुत करीब मैंने लाइट का इस्तेमाल किया है, जिसमें क्या होगा कि बाढ़ में जो टेम्परेचर है Bording के अंदर वो सही रहे। तो लाइट का इस्तेमाल बहुत सीज़न में बहुत तरीके से किया जाता है, जैसे कि गर्मी का टाइम है तो सादा लाइट का इस्तेमाल करते हैं, एलईडी लाइट का इस्तेमाल करते हैं। तो अभी टेम्परेचर थोड़े कम है रात के टाइम, तो इसके लिए जो गर्मी का जो लाइट होता है इसके लिए जो एक सौ वाट दो सौ वाट का जो बल्ब होता है उसको ही मैं दोस्तों रिकमेंड करूँगा। तो ये था जो एडवांस प्रिपरेशंस वीडियो जो एक्चुअली Bording का जो प्रिपरेशंस होता है उसके लिए करना चाहिए। तो अभी जो नेक्स्ट वीडियो मैं अपलोड करूँगा वो ज़ीरो डे से एक दिन का जो मैनेजमेंट है उस इस्तेमाल करूँगा। उसमें भी बहुत सारे डिटेल्स है, हर एक डिटेल्स के ऊपर ध्यान दीजिए, कौन सी काम को क्यों करना है इस चीज़ के ऊपर दोस्तों फोकस कीजिए। अगर इस चीज़ के ऊपर फोकस नहीं करेंगे तो आप मैनेजमेंट को कॉपी कर देंगे, लेकिन आप में आपका जो रिज़ल्ट है उतना इफेक्टिव नहीं आएगा जितना मेरे आया है। तो इसके लिए दोस्तों हमेशा टाइम, सही टाइम पे सही काम को फिट करने के लिए जो शेड्यूल है आपका आप बनाइए दोस्तों। तो यही था बार्ड Bording Preparation का वीडियो दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।